Casteism. Welcome to Study IQ. मेरा नाम है आदेश सिंह। दोस्तों, 14 अप्रैल 1891 को मध्य प्रदेश के एक कस्बे महू में जन्म हुआ भारत के एक महान नेता का। नाम था भीमराव रामजी अंबेडकर। तब कौन जानता था कि एक छोटे से शहर में जन्मा ये बच्चा एक दिन अमेरिका और लंदन जाकर पहला ऐसा भारतीय बनेगा जो इकोनॉमिक्स में दो दो डॉक्टरेट डिग्रीज हासिल करेगा और एक दिन आधुनिक भारत का संविधान लिख देगा। कोलंबिया यूनिवर्सिटी और एलएसई से पीएचडी के अलावा महू का ये लड़का ब्रिटेन के highly exclusive club Gray's Inn से बैरिस्टर भी बना। दोस्तों, भीमराव अंबेडकर की कहानी सिर्फ इसलिए फैसिनेटिंग नहीं है क्योंकि उन्होंने अपने दौर के सभी विद्वानों से ज्यादा ज्ञान अर्जित किया, बल्कि इसलिए भी है क्योंकि अंबेडकर ने यह सब एक लंबे संघर्ष से हासिल किया। उनका जन्म महार कम्युनिटी में हुआ, एक ऐसी कम्युनिटी जिसकी गिनती हिंदू सोशल सिस्टम की एक कुरूप व्यवस्था के तहत अनटचेबल्स या अछूतों में होती थी। व्यवस्था का नाम जाति व्यवस्था या caste system. जी हां, हमारे संविधान निर्माता भीमराव अंबेडकर एक ऐसी व्यवस्था का शिकार बने जिसने उनके जैसे लाखों करोड़ों लोगों का भविष्य जन्म से ही तय करने की ठान ली थी। अंबेडकर की कहानी इसलिए प्रेरणादायक है क्योंकि जाति व्यवस्था में जिन कम्युनिटीज को अछूत डिक्लेयर किया गया उन्हें ज्ञान अर्जित करने की इजाजत नहीं थी। Doctor Baba Saheb Ambedkar writing and speeches में अंबेडकर लिखते हैं कि हिंदू लॉ गिवर मनु ने शूद्रास को वेदा पढ़ने या सुनने से प्रोहिबिट कर रखा था। अंबेडकर कहते हैं कि गौतम धर्म सूत्र में तो शूद्र द्वारा वेदास को सुनने या रिसाइट करने पर कान में पिघला हुआ सीसा डालने या जीभ काटने जैसे एक्सट्रीम प्रिस्क्रिप्शंस भी थे। ऐसी एक्सट्रीम व्यवस्था से लड़ते हुए अंबेडकर ने न सिर्फ खुद को एजुकेट किया, बल्कि उन्होंने लाखों वंचितों और पिछड़ों को एजुकेट करने और जाति व्यवस्था को जड़ से उखाड़ने के लिए लंबा संघर्ष भी किया। अपने इसी संघर्ष के चलते वो लाखों करोड़ों उत्पीड़ित समाज के लोगों के लिए भीमराव अंबेडकर से बाबा साहेब अंबेडकर बने। आज की हमारी कहानी उसी व्यवस्था की है जिसके खिलाफ संघर्ष में बाबा साहेब ने अपना पूरा जीवन लगा दिया। वो व्यवस्था जिसने करोड़ों दलितों और वंचितों को आज भी अपने बंधन में जकड़ रखा है। आज के वीडियो में हम जातिवाद का पोस्टमार्टम करते हुए उसकी जड़ों तक जाएँगे और जानेंगे कि कैसे जिस व्यवस्था को दशकों पहले खत्म हो जाना चाहिए था, वो आजादी के 75 साल बाद भी हमारे समाज में किसी न किसी रूप में मौजूद है। साथ में जातिवाद के evolution पर नजर डालते हुए हम ये भी देखेंगे कि वो कौन से फैक्टर्स थे जिन्होंने casteism और अनटचेबिलिटी को चैलेंज करते हुए हिंदू सोशल सिस्टम में बदलाव किए।
चलिए शुरुआत करते हैं caste system की डेफिनेशन और ओरिजिन से। Origin of varna and caste system. दोस्तों, जाति व्यवस्था के बारे में रफ आइडिया तो सबको है, लेकिन ये जितनी आसान लगती है उतनी है नहीं, और इसीलिए इसका एक साइंटिफिक एनालिसिस जरूरी है। जाति व्यवस्था को कई बार ऋग्वैदिक टाइम्स की वर्ण व्यवस्था से भी कंफ्यूज किया जाता है। इन थियरी caste system वर्ण मॉडल के साथ इंटरलिंक्ड है, लेकिन इन रियलिटी उससे कहीं ज्यादा कॉम्प्लेक्स और अलग। खैर, वर्ण मॉडल एक ब्रॉड आउटलाइन है जिससे हम caste system को रफली समझ सकते हैं। वर्ण हिंदू सोसाइटी को चार ऑर्डर्स में डिवाइड करता है, जिसमें ट्रेडिशनल प्रीस्ट्स और स्कॉलर्स यानी ब्राह्मण हायरार्की में सबसे ऊपर रखे गए, फिर वॉरियर ग्रुप यानी क्षत्रिय, उसके बाद मर्चेंट्स और ट्रेडर्स यानी वैश्य, और सबसे आखिर में पेजेंट, लेबरर्स और हायर वर्णास के सर्वेंट्स या फिर शूद्र। पहले तीन कास्ट्स को द्विजा यानी ट्वाइस बॉर्न कहते हैं, जो वैदिक रिचुअल उपनयना के बाद सेक्रेड थ्रेड पहनते हैं, लेकिन शूद्रास को यह अलाउड नहीं था। ओरिजिन की बात करें तो 1500 से 1000 बीसीई के बीच ऋग्वैदिक सोसाइटी में वर्ण की शुरुआत हुई और तब इसका मतलब रंग या कलर था। इसका इस्तेमाल सबसे पहले आर्य और दासा के बीच कंपैरिजन के लिए हुआ। आर्य उन्हें कहा जाता था जो लगभग 1800 बीसी के आसपास सेंट्रल एशिया से इंडिया में आए, और दासा वो थे जो इंडियन सबकॉन्टिनेंट के ओरिजिनल इनहैबिटेंट्स थे। खैर, तब वर्ण डिविजन्स caste जैसे रिजिड नहीं थे। धर्मशास्त्राज आइडियली वर्णास को प्रिस्क्राइब्ड ऑक्यूपेशन में रहने की हिदायत देते थे, लेकिन क्राइसिस में ऑक्यूपेशन चेंज अलाउड था, पर मेनली ब्राह्मण्स को। खैर, caste का ओरिजिन लेटर वैदिक एज यानी 1000 से 600 बीसीई के बीच हुआ, जब वर्ण रूल्स जैसे ऑक्यूपेशनल रूल्स रिजिड होने लगे। वर्ण लार्जली कर्म पर आधारित था, लेकिन caste में ऑक्यूपेशन हेरेडिटरी हुआ और यह वर्ण को caste से अलग करता है। धर्मसूत्रास के हिसाब से इंटर वर्ण मैरिजेस या फिर वर्ण संकरा से जातियों का जन्म हुआ, पर इस थ्योरी की साइंटिफिक वैलिडिटी कम है। इनिशियली caste में अनटचेबिलिटी नाम का सोशल ईवल भी नहीं था, जबकि caste हायरार्की हमेशा से थी। अस्पृश्य या अनटचेबल वर्ड का पहला लिटरेरी एविडेंस फर्स्ट और थर्ड सेंचुरी एडी में विष्णु धर्मशास्त्र में मिलता है। अनटचेबिलिटी के ओरिजिन की ये टाइमलाइन बी आर अंबेडकर के असेसमेंट से भी मैच करती है। अर्ली फिफ्थ सेंचुरी में जब चाइनीज ट्रैवलर फाहियन इंडिया आए तो वो भी अनटचेबिलिटी के वाइड स्प्रेड एग्जिस्टेंस की बात करते हैं।
ये वो दौर था जब अनटचेबिलिटी रिजिड और एक्सप्लॉइटेटिव होने लगा था। खैर चलिए अब वर्ण और जाति के अंतर को डिटेल में देखते हैं। वर्ण वर्सेस जाति। दोस्तों, वर्ण और जाति में कई अंतर हैं। जाति को ही इंग्लिश में caste कहा जाता है। पहला डिफरेंस तो यह है कि वर्ण केवल चार हैं, लेकिन जातियाँ अनकाउंटेबल। caste में एक फिफ्थ ग्रुप भी है, जिसे अवर्ण, अतिशूद्र या अनटचेबल्स कहा गया। दूसरा ये कि वर्ण में चार ग्रुप्स का स्टेटस फिक्स्ड है, लेकिन caste में ऐसा नहीं है। फॉर एग्जाम्पल, ब्राह्मण्स और अनटचेबल्स के बीच लोकेटेड मिडिल कास्ट्स के स्टेटस और privileges control over land, wealth, power और पॉपुलेशन जैसे लोकल फैक्टर्स पर डिपेंडेंट हैं। इसलिए अगर एक ग्रुप इतिहास में पॉलिटिकल पावर गेन कर लेता था तो वो क्षत्रिय स्टेटस क्लेम करने लगता। यही वजह है कि मौर्य वंश के रूलर्स के caste origins को लेकर कई डिबेट्स और डिस्कशंस हैं। डेमोक्रेसी के चलते आज कई जगहों में ज्यादा पॉपुलेशन वाले कास्ट्स ऊपर के वर्णा से ज्यादा वेल ऑफ और पावरफुल हैं, जिन्हें सोशियोलॉजिस्ट्स डोमिनेंट caste कहते हैं। इसके अलावा वर्ण कई रेंज ऑफ ऑक्यूपेशंस प्रिस्क्राइब करता है, जबकि जाति एक स्पेसिफिक ऑक्यूपेशन से कनेक्टेड है। फॉर एग्जाम्पल, वर्ण व्यवस्था ये नहीं बताती कि कौन आयरन स्मिथ होगा या कौन कारपेंटर या कौन गोल्डस्मिथ। ये डिटेल्ड डिवीजन केवल caste में है और इसलिए मल्टीपल ऑक्यूपेशंस करने वाले कास्ट्स एक ही वर्ण में हो सकते हैं। इसके अलावा वर्णास में ऑक्यूपेशन, एंडोगैमी और कॉमेंसैलिटी के रूल्स में लेस रिजिडिटी है देन caste. खैर, caste system समाज की हर एक्टिविटी को रेगुलेट करने की कोशिश में ऑक्यूपेशन से लेकर किसके हाथ से पानी लेना है सब प्रिस्क्राइब करता है। इतना डीपली लोगों को कंट्रोल करने की कोशिश शायद ही किसी सोशल सिस्टम में हुई और इसीलिए caste यूनिक है। यही रिजिड रूल्स जाति व्यवस्था के दामन या एक्सप्लॉइटेशंस का कारण भी हैं। तो चलिए समझते हैं जाति के एसेंशियल फीचर्स को। Features of caste system. दोस्तों, caste का सबसे पहला फीचर है क्लोज्ड मेंबरशिप, यानी एक ब्राह्मण हमेशा ब्राह्मण ही रहेगा और एक शूद्र हमेशा शूद्र। शूद्र कितनी भी एजुकेशन या वेल्थ कमा ले, caste system में स्टेटस इंप्रूवमेंट इंपॉसिबल है। अगला फीचर है एंडोगैमी। मेंबरशिप की एक्सक्लूसिविटी के लिए इंटरकास्ट मैरिज प्रोहिबिटेड है। अगला फीचर है डिफरेंशियल पनिशमेंट्स, यानी पनिशमेंट्स के रूल्स हर caste के लिए अलग हैं। फॉर एग्जाम्पल, अंबेडकर कहते हैं कि अगर शूद्र अपर caste वुमन के साथ अडल्ट्री करता है तो मनु उसे मृत्यु दंड प्रिस्क्राइब करते हैं, लेकिन यह बाकी caste पर एप्लीकेबल नहीं है। अगला feature rigid division of labour और हायरार्की इन ऑक्यूपेशन।
ऑक्यूपेशन बर्थ से डिसाइड होता है और ऑक्यूपेशंस में भी हायर स्टेटस और लोअर स्टेटस होता है, जैसे स्वीपिंग को हायर caste पोल्यूटिंग मानते थे। ईटिंग प्रैक्टिस को लेकर भी रूल्स थे। फॉर एग्जाम्पल, ब्राह्मण्स के लिए नॉन वेजिटेरियनिज्म जनरली प्रोहिबिटेड है और अनटचेबल्स के हाथ से पानी लेना अपर caste के लिए प्रोहिबिटेड है। सोशियोलॉजिस्ट्स कहते हैं कि सदियों की प्रैक्टिस से caste एक इंडोक्ट्रिनेटेड आइडियोलॉजी बनकर इंडियन सोसाइटी में घुस गया, जिसने caste को आज तक जिंदा रखा है। इसी आइडियोलॉजी के चलते हर caste अपनी एक्सक्लूसिविटी मेंटेन करती रही और सिस्टम पर बिलीव करती रही, बावजूद इसके कि कुछ caste को इससे फायदा हुआ और कुछ के लिए यह जानलेवा साबित हुआ। caste के मेंटेनेंस में कई इनफॉर्मल बॉडीज जैसे caste पंचायत्स भी इन्वॉल्व रहीं, जो कुछ सोसाइटीज में इतने वायलेंट हैं कि रूल ब्रेकर्स को डेथ सेंटेंस ही दे देते हैं। खैर, अब बात करेंगे casteism के सबसे खतरनाक पहलू अनटचेबिलिटी की, exploitation of Shudras and untouchables. दोस्तों, अनटचेबल्स को अर्ली टाइम्स में चंडालास जैसे नाम से जाना जाता था, जो फिफ्थ ग्रुप यानी अवर्ण का पार्ट थे। अंबेडकर उन्हें डिप्रेस्ड क्लासेस या दलित और गांधी इन्हें हरिजन्स बोलते थे। एडमिनिस्ट्रेटिव कन्वीनियंस के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से इन्हें शेड्यूल्ड caste का दर्जा मिला। कॉन्स्टिट्यूशन ने शेड्यूल्ड caste को एनलिस्ट करने की पावर प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को दी है। इस लिस्ट में वेस्ट बंगाल के बागड़ी और राजबंसी, महाराष्ट्र के महार, आंध्रा के माला और मड़ी का एटसेट्रा आते हैं। स्टिग्मा और डीह्यूमनाइजेशन की बात करें तो इसका एक एग्जाम्पल यही है कि एससीज के caste टाइटल्स को ही कई बार स्लर की तरह यूज किया जाता था, जिसे एससी एसटी एक्ट ने अपराध डिक्लेयर कर दिया। इसके अलावा उन्हें कई बार डॉग्स और क्रोज से भी इक्वेट किया गया। अपस्तंभ धर्मशास्त्र के हिसाब से अगर कोई हायर caste चांडाल से कांटेक्ट में आए, बात करे या देखे भी, तो उसे इमीडिएटली नहाकर ब्राह्मण से बात करके और सन, मून और स्टार्स को देखकर खुद को प्योरीफाई करना चाहिए। मॉडर्न टाइम्स में भी ये चलता रहा। सोशियोलॉजिस्ट घूरे बताते हैं कि तमिलनाडु में शनार caste को ब्राह्मण से 24 कदम और केरला में तीयंस को ब्राह्मण से 36 कदम दूर रहने की हिदायत थी। ये सिर्फ कुछ एग्जाम्पल्स हैं। असल में देश की 16% पॉपुलेशन के खिलाफ ऐसे डीह्यूमनाइजिंग रिचुअल्स और एक्ट्स की लिस्ट लंबी है। दलितों के साथ रेजिडेंशियल डिस्क्रिमिनेशन भी हुआ और उन्हें गांव से बाहर पुअर और अनहाइजीनिक कंडीशंस में सेटल किया गया।
कई जगहों में मंदिरों में एंट्री पर बैन लगाकर उन्हें भगवान से भी दूर रखा गया। और तो और अनटचेबल्स की परछाई भी पोल्यूटिंग मानी गई और अपर कास्ट विलेजेस में उनकी एंट्री पूरी तरह बैन रही। हायर कास्ट्स द्वारा पहने जाने वाले आभूषण और कपड़ों पर भी एक्सक्लूसिव कंट्रोल था। जेफरी कहते हैं कि केरला की इड़वा वुमेन को बॉडी के अपर पार्ट्स में कपड़े रखना अलाउड नहीं था। कास्ट रूल्स के वायलेटर्स को एक्सट्रीम पनिशमेंट्स मिलती, जो outcasting, violence, killing, lynching etcetera के रूप में थी। ये आज भी खत्म नहीं हुआ है। 2016 में गुजरात के ऊना में कुछ दलितों के खिलाफ वायलेंस की वीडियो रिकॉर्डिंग्स इसी कास्टिस्ट मेंटालिटी का रिजल्ट हैं। सेग्रीगेशन के बावजूद एससीज इंडियन सोसाइटी के इंटेग्रल कंपोनेंट थे, क्योंकि उनके बिना सोशल लाइफ और अपर कास्ट लैंड ओनर्स की लग्जरी सस्टेन नहीं हो सकती थी। खैर, जाति और अनटचेबिलिटी ने मिलकर भारत में मेरिट को डिस्ट्रॉय किया, जिसने ग्रोथ, डेवलपमेंट और इनोवेशन को नुकसान पहुंचाया। इस बंटवारे ने इंडियंस को इन्वेडर्स के खिलाफ एकजुट होने से भी रोका, जिसका फायदा अंग्रेजों ने भी उठाया। अब चलते हैं ब्रिटिश रूल के समय जाति में हुए बदलाव की ओर। Colonialism and caste system. दोस्तों, एटीन्थ और नाइनटीन्थ सेंचुरी में जब वेस्टर्न आइडियाज और मॉडर्न इंस्टीट्यूशंस इंडिया में पेनिट्रेट हुए, तो caste system ने मैसिव चैलेंजेस फेस किए और चीजें बदली। ब्रिटिश राज ने एससीज को नए एवेन्यूज दिए, जो उनके लिए कास्ट से बाहर निकलने का पहला मौका था। इन नए एवेन्यूज में economic opportunities, access to education, westernisation और पॉलिटिसाइजेशन जैसे फैक्टर्स थे। कॉलोनियलिज्म के साथ भारत में एंट्री हुई रेलवेज और इंडस्ट्रीज की, और बॉम्बे, कैलकाटा, मद्रास जैसे शहर एक्सपैंड हुए। इन सिटीज में नए जॉब्स की डिमांड बढ़ी। फैक्ट्रीज में वर्कर्स, शहरों की देखरेख के लिए manual labourers, drains, roads, buildings के कंस्ट्रक्शंस एटसेट्रा के लिए वर्कर्स की जरूरत थी, और शहर कास्ट के डिवीजन ऑफ लेबर को चैलेंज करने लगे। विलेजेस में अपर कास्ट लैंड ओनर्स के दमन से तंग आ चुके ओप्रेस्ड कास्ट्स प्रगति की उम्मीद में शहरों में गए और नई जॉब्स में शामिल हुए। कॉलोनियलिज्म ने मॉडर्न इंस्टीट्यूशंस की मदद से भी कई कास्ट ग्रुप्स की कंडीशंस को इंप्रूव किया। फॉर एग्जाम्पल, ब्रिटिश आर्मी में महार कम्युनिटी को जगह मिली। तमिलनाडु के नादर्स पहले टॉडी टैपिंग में थे, जिसे पोल्यूटिंग माना जाता था, लेकिन ब्रिटिश रूल में कई नादर्स टॉडी ट्रेड में घुसे और मिडलमैन और मनी लेंडर्स बनकर उन्होंने अपना सोशल स्टेटस चेंज किया।
equality पर बेस्ड मॉडर्न लीगल सिस्टम ने भी caste को चैलेंज किया, जिसका इस्तेमाल लोअर caste लीडर्स ने बढ़ चढ़ कर किया। लेकिन सिचुएशन कॉम्प्लेक्स थी। एक तरफ ओप्रेस्ड caste के लिए शहर उम्मीद लेकर आया, लेकिन वहाँ भी उन्हें ऐसे ही जॉब्स मिले जिन्हें लेकर स्टिग्मा बरकरार रहा। इसलिए इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज बढ़ी, लेकिन स्टेटस इंप्रूवमेंट सिर्फ कुछ ही का हुआ। कुछ शेड्यूल्ड कास्ट्स जो कॉटेज इंडस्ट्रीज, वीविंग और टैनिंग में थे, वो तो मैनचेस्टर की चीप मशीन मेड क्लोथ्स के चलते बर्बाद हो गए। खैर, मॉडर्न एजुकेशन के चलते कई सोशल रिफॉर्मर्स ने caste और छुआछूत के खिलाफ लोगों को जागृत किया और ओप्रेस्ड कास्ट्स को एजुकेट किया। इस एजुकेशन के चलते ही सोशल रिफॉर्म मूवमेंट्स का उदय हुआ, जिसे हम आगे देखेंगे। सोशल रिफॉर्म्स और एंटी caste स्ट्रगल। दोस्तों, भारत में caste पर सबसे पहले अटैक्स रिलीजियस रिफॉर्म से हुए, जो एंशिएंट टाइम्स तक ट्रेस किए जाते हैं। बुद्धिज्म और जैनिज्म से लेकर हिंदुइज्म के भक्ति मूवमेंट तक सबने equality को प्रीच किया। संत रामानुज से लेकर निम्बार्काचार्य, चैतन्य महाप्रभु, कबीर इत्यादि का रोल इसमें इमेंस रहा है। पर caste system को सबसे बड़ा झटका नाइनटीन्थ सेंचुरी में लगा। फ्रेंच रेवोल्यूशन हो चुका था और लिबर्टी, equality और फ्रेटर्निटी के आइडियाज पूरे विश्व में प्रचलित हो रहे थे। इंडियंस भी इससे अछूते नहीं थे। कई इंडियन लीडर्स और स्कॉलर्स मॉडर्न आइडियाज से प्रेरणा लेकर अनटचेबिलिटी और चाइल्ड मैरिज जैसे सोशल इविल्स पर अटैक करने लगे। अर्ली रिफॉर्मर्स में ब्रह्मो समाज के राजा राम मोहन रॉय और महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज और परमहंस मंडली एटसेट्रा इंपॉर्टेंट थे। Early leaders largely upper caste से थे, लेकिन second half of the nineteenth century तक मॉडर्न एजुकेशन नॉन ब्राह्मण्स तक पहुँची और तब उन्होंने एंटी caste मूवमेंट्स को लीड किया। अर्ली नाइनटीन्थ सेंचुरी में सेंट्रल इंडिया में सतनामी मूवमेंट के तहत गुरु घासीदास ने लेदर वर्कर्स और 1860s में बंगाल में हरिदास ठाकुर ने मटुआ सेक्ट के तहत चांडाला कल्टीवेटर्स के अपलिफ्टमेंट पर काम किया। लेट नाइनटीन्थ सेंचुरी में केरला में एडवाज caste के श्री नारायण गुरु भी caste के खिलाफ जंग छेड़ चुके थे, जहाँ उन्होंने one caste one religion one God for human kind का नारा दिया। इन सभी ने लोअर caste को caste oppression के खिलाफ बोलने का सेल्फ कॉन्फिडेंस दिया। ओप्रेस्ड caste लीडर्स में सबसे ज्यादा इन्फ्लुएंशियल और वोकल शायद ज्योतिराव फूले थे।
उन्होंने ब्राह्मण्स के डोमिनेंस को चैलेंज करने के लिए उन्हें आउटसाइडर डिक्लेयर कर दिया और ओप्रेस्ड caste को इंडिया का ओरिजिनल इनहेबिटेंट बताया। फूले ने कहा कि इंडिया के बाहर से आए अपर कास्ट्स ने इंडिया के ओरिजिनल लोगों को ऑप्रेस कर अपना दबदबा कायम किया है और इसीलिए अगर अपर कास्ट्स equality को नहीं मानते तो भारत की धरती पर उनका कोई अधिकार नहीं है। फूले ने अपनी किताब गुलामगिरी में ओप्रेस्ड कास्ट्स की तुलना अमेरिकन स्लेवरी से की और जातिवाद के खिलाफ सत्यशोधक समाज की स्थापना की। फूले का इंपॉर्टेंस इसलिए भी है क्योंकि वो 20वीं सदी के कुछ महान एंटी caste लीडर्स जैसे अंबेडकर और पेरियार के प्रेरणा स्रोत भी थे। 1925 में साउथ इंडिया में पेरियार ने caste के खिलाफ सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट लॉन्च किया। इसके तहत पेरियार ने इंटर caste मैरिज और बिना ब्राह्मण प्रीस्ट के मैरिजेस को नॉर्मलाइज कर साउथ इंडिया में ब्राह्मण मोनोपोली को कमजोर किया। इसके अलावा साउथ में टेंपल एंट्री मूवमेंट भी पावरफुल हुआ, जो नाइनटीन्थ सेंचुरी में अरुवीपुरम मूवमेंट और 20वीं सदी के वाइकोम सत्याग्रह और गुरुवयूर सत्याग्रह के रूप में दिखा। आंद्रे बेत्ते के मुताबिक एंटी caste मूवमेंट में पॉलिटिकल स्ट्रगल की शुरुआत सबसे पहले 1916 में तमिलनाडु में जस्टिस पार्टी से हुई, जिसने सिविल सर्विसेज में ब्राह्मण मोनोपोली को काउंटर करने के लिए रिजर्वेशन इंट्रोड्यूस किया। नेशनल लेवल पर महात्मा गांधी ने 1932 में हरिजन सेवक संघ की स्थापना कर अनटचेबिलिटी को अटैक किया और दलित अपलिफ्टमेंट पर जोर दिया। इसी दौर में अंबेडकर का भी राइज हुआ, लेकिन गांधी और अंबेडकर के बीच डिस्प्यूट्स थे। अंबेडकर caste के कंप्लीट इरेडिकेशन की बात करते थे, लेकिन गांधी का फोकस सिर्फ अनटचेबिलिटी पर था। अंबेडकर चाहते थे कि dalits को सेपरेट इलेक्टोरेट मिले ताकि दलित खुद अपनी आवाज पॉलिटिकल प्लेटफॉर्म्स में उठा सकें, लेकिन गांधी को लगता था कि यह हिंदूज को डिवाइड करेगा। इसलिए जब 1932 में British prime minister Ramsay MacDonald ने दलितों के सेपरेट इलेक्टोरेट की बात की तो गांधी फास्ट पर बैठ गए। कॉम्प्रोमाइज के तहत पूना पैक्ट साइन हुआ और सेपरेट इलेक्टोरेट की जगह रिजर्वेशन आया, जो आज भी जारी है। अब समझते हैं इंडिपेंडेंस के बाद के caste system को। Caste and casteism in post independent India. दोस्तों, आजाद भारत ने policy of protective discrimination adopt किया ताकि ऐतिहासिक अन्याय सहने वाले समाज को सब्सटैंटिव न्याय मिले। संविधान निर्माता जानते थे कि एक अनइक्वल सोसाइटी में फॉर्मल equality इनइक्वालिटी को और बढ़ावा देगी। यानी कि भले ही संविधान ने कंपेटिटिव एग्जाम्स के लिए हर caste को इक्वल अपॉर्चुनिटी दे दी हो, लेकिन रियल सेंस में equality तब तक नहीं होगी जब तक उस कंपटीशन में बैठने वालों का सोशो इकोनॉमिक कंडीशन सिमिलर न हो।
हजारों सालों से ऑपरेशन झेल रही जाति के लोगों को अगर प्रिविलेज्ड हाई caste के लोगों के साथ एग्जाम में बिठा दिया जाए तो यह ट्रू सेंस में इक्वल कंपटीशन नहीं है। इसके अलावा खुद भी जाति व्यवस्था को झेल चुका एक ओप्रेस्ड caste नेता ओप्रेस्ड caste के हिसाब से बेटर डिसीजन ले सके, इसके लिए पॉलिटिक्स में भी रिप्रेजेंटेशन जरूरी था। इसलिए एससीज के लिए लेजिस्लेचर, गवर्नमेंट जॉब्स और एजुकेशन इंस्टीट्यूशंस में रिजर्वेशन की व्यवस्था हुई। 15% सेंट्रल सर्विसेज में और 14% पार्लियामेंट में। अनटचेबिलिटी का एबोलिशन हुआ और एससीज को पब्लिक प्लेसेस जैसे shops, hotels, wells, tanks, bathing ghats, roads etcetera में फ्री एंट्री मिली। फाइव ईयर प्लान्स में भी एक स्पेसिफिक कंपोनेंट बना जो इन कम्युनिटीज के वेलफेयर पर स्पेशल ध्यान देता था। पॉलिटिकल स्ट्रगल को कंटिन्यू रखने के लिए बाबा साहेब अंबेडकर के बेटे यशवंत अंबेडकर और एन शिवराज के नेतृत्व में रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया को 1957 में बनाया गया। इसका मेन पर्पस एससी सबकास्ट को यूनाइट कर पॉलिटिकल पावर गेन करना था, लेकिन इंटरनल डिफरेंसेस के चलते पार्टी स्प्लिट हुई और आरपीआई के डिसिल्यूजन लीडर्स ने 1970s में दलित पैंथर्स बनाकर पॉलिटिकल मूवमेंट को एक्सपैंड किया। नॉर्थ इंडिया में दलित लीडर कांशी राम का उदय हुआ, जिन्होंने बहुजन्स यानी Dalits और बाकी के बैकवर्ड कास्ट्स को यूनाइट किया। उन्होंने 1984 में बहुजन समाजवादी पार्टी का फॉर्मेशन कर शेड्यूल्ड caste पॉलिटिक्स को नया आकार दिया। caste पॉलिटिक्स में एक इंपॉर्टेंट टर्न 1980s और 1990s में आया, जब मंडल कमीशन ने अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए 27% रिजर्वेशन की बात की। ओबीसीज मिडिल caste के वो ग्रुप्स हैं जो फॉरवर्ड caste के डोमिनेंस के चलते बैकवर्ड रहे। मंडल ने भारतीय राजनीति को हमेशा के लिए बदल कर रख दिया, क्योंकि मंडल मूवमेंट से जन्मे कई बैकवर्ड caste नेताओं ने 1990s में यूपी और बिहार से इंडियन नेशनल कांग्रेस की मोनोपोली को डिस्ट्रॉय कर दिया। 1990s के बाद लगभग 24 साल तक इनके बिना नेशनल गवर्नमेंट बन पाना किसी पार्टी के लिए मुमकिन नहीं था। सोशियोलॉजिस्ट्स कहते हैं कि भले ही जाति व्यवस्था पिछले 200 सालों में कमजोर हुई, लेकिन caste as an identity democratic politics के चलते स्ट्रेंथन हुई है, जिसका असर caste बेस्ड वोटिंग बिहेवियर में दिखता है। कुछ सोशियोलॉजिस्ट्स ये भी कहते हैं कि भले ही दलित और बैकवर्ड caste मूवमेंट्स ने ओप्रेस्ड caste को एम्पावर किया, लेकिन जातिवादी आइडियोलॉजी पूरी तरह से खत्म नहीं हुई है। शायद यही वजह है कि आए दिन हम दलितों के खिलाफ वायलेंस, ऑनर किलिंग्स एटसेट्रा की खबरें सुनते हैं और एनसीआरबी की रिपोर्ट caste बेस्ड वायलेंस में राइज की ओर इशारा करती है। ऊना वायलेंस से लेकर हाथरस रेप केस तक caste बेस्ड ऑपरेशन चर्चा में रहे।
यूनिवर्सिटीज में भी अनटचेबिलिटी मॉडिफाइड फॉर्म्स में दिखती है। 2016 में हैदराबाद यूनिवर्सिटी में रोहित वेमुला के सुसाइड ने इंस्टीट्यूशनलाइज्ड casteism पर डिबेट शुरू किए। इंटरकास्ट मैरिज जैसी प्रैक्टिसेस आज भी टैबू हैं। अर्बन सेंटर्स में भी casteism खत्म नहीं हुआ है। मैनुअल स्कैवेंजिंग पर 2013 में लगे बैन के बावजूद आज भी न्यूज रिपोर्ट्स मैनुअल स्कैवेंजिंग के एग्जिस्टेंस की बात करती हैं। एससीज 16% पॉपुलेशन के बावजूद केवल 9% एग्रीकल्चरल लैंड ओन करते हैं, जबकि 22% फॉरवर्ड कास्ट्स लगभग 41% लैंड ओन करते हैं। प्राइवेट सेक्टर एक ऐसी अपॉर्चुनिटी बन के आया था जिनसे उम्मीद थी कि वो रिक्रूटमेंट्स कास्ट बायसेस की जगह मेरिट के बेस पर करेंगे। लेकिन Indian Institute of Dalit Studies के खालिद खान कहते हैं कि कॉर्पोरेट के नेटवर्किंग और रेफरेंसिंग के चलते वहां भी ओप्रेस्ड कास्ट काफी कम हैं। इकोनॉमिस्ट सुखदेव थोराट कहते हैं कि प्राइवेट सेक्टर में एक college educated lower caste job applicant higher caste के कंपैरिजन में फार लेस सक्सेसफुल हैं। दोस्तों, ये फैक्ट्स बताते हैं कि पिछले 200 सालों में caste system चेंज तो हुआ, लेकिन उसके रेमिनेंट्स आज भी हैं, यानी casteism के खिलाफ लड़ाई खत्म नहीं हुई है। एक बेहतर समाज की संकल्पना को साकार करने के लिए जरूरी है कि ये आउटडेटेड व्यवस्था जल्द से जल्द इरेडिकेट हो, ताकि हम इंक्लूसिव ग्रोथ, इनोवेशन और डेवलपमेंट की तरफ बढ़ें, जहां सब इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी और अपने अधिकारों को रियल सेंस में एंजॉय कर सकें।